हेलो प्रेंट्स नमस्कार आपके अपने यूट्यूब चैनल बिल कलाशेज में आपका अर्दिक स्वागत है यदि आप चैनल पर नए है तो फिले चैनल को सब्सक्राइब करें आज हम बात करेंगे गाई भैस में दूद बढ़ाने के बारे में कि गाई भैस का कैसे दूद नहीं गेरिये उस स्वास्ता में विदूद कम हो सकता है या कई बार देखा खाने पेने में या कई बार दूर से चलके आए तो चुटवाएंगे वह उसके बात करेंगे मिलर मिक्चर भी चालू करेंगे वह मिलर मिक्चर भी पेस्ट क्वाल्टी का देना है वह बात करें डी वी अम फोरजी की या इनरा बुष्ट टोटा वेट पावर्ड चालू करेंगे जिसके डोजरेट रहेगी 50 ग्राम सुबह 50 ग्र हमां कमपनी का है उसका सीवी सीवी मीन स्ट्रोंग पाउडर आता है वह देंगे यह देने के बाद पशुगा दूद्ध तो बढ़ जाएगा हो सकता है तो केल्षयम भी चालू करेंगे बढ़िया कमपनी के आती है जो कोई भी एनिवन लेके आएंगे और लिवर टोनी लाज के अंदर देशी म्या क्या करें जिससे पर्शुका दुद्ध बढ़ जाए उसके लिए हमें तील होते है तिल उसको पीश कर वह बाटे के अंदर दीया जाए सो ग्राम सुबह सो ग्राम साम को देंगे तो भी दूद बढ़ेगा या बात करेंगे गयहूं की चापड आती है वह तिल को मिला कर देने से खल के साथ मिला कर देने से दूद बढ़ेगा या बात करेंगे सर्षों की खल गयहूं की चापड वह तिल की खल तिनों को मिला कर देने पर दुद आपका आसानी से बढ़ेगा 4 से 5 कजल के बीच आपका दुद बढ़ जाएगा तिल कौन से тайlen ख़ल लेनी है सफेध तिल आते हैं उसकी ख़ल लेनी है चापट भी बनवानी है तिलो को पीछना है तो विए उस सफेद तिलो को पीछना है और उसकी बनानी है इस परकार पसो का दूद बढ़ जाएगा यदि आप चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करें वे वीडियो को शेयर करें धन्यवाद प्रेंड्स